Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, मजा आ रहा है? कैसी हो पड़ रही है सर्दियां? और उम्मीद कर रहा हूं इस सर्दियों को एंजॉय कर रहे होगे। अपना प्यारा सब्जेक्ट है क्या? Pharmaceutical chemistry. उम्मीद कर रहा हूं मजा आ रहा होगा पढ़ने में, है ना। और आज हम लोग chapter number six drugs acting on autonomic nervous system का लेक्चर नंबर फोर और ये इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर भी है, ठीक है ना। Cholinergic blocking agent में फिर से एक रिक्वेस्ट करूंगा, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक, सिंपैथेटिक में जो न्यूरोट्रांसमीटर यानी कि केमिकल इस्तेमाल होता है एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन, ठीक है। Then parasympathetic में एसिटाइल कोलिन, इनकी अच्छी नॉलेज रख लेना, फिर इस चैप्टर में आगे बढ़ना, ठीक है ना। यानी कि पहले चैप्टर भी, पहले लेक्चर ही जब देखते हो तुम लोग, यानी कि इस चैप्टर में जब तक केमिकल्स का तालमेल नहीं बैठाओगे कि कौन सा केमिकल किस सिस्टम में इस्तेमाल हो रहा है और हम पैरासिम्पैथेटिक बॉडी में क्या काम करता है, सिंपैथेटिक बॉडी में क्या काम करता है, तब तक इस चैप्टर को समझने में थोड़ी सी दिक्कत बनी रहेगी। खैर कोई बात नहीं, जो लोग बच्चे समझ चुके हैं आज स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना last lecture cholinergic blocking agent. तो cholinergic blocking agent बात समझ में आ गई होगी कि हमारा जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसको डीएक्टिवेट करना है, उसको उसका काम करने से रोकना है हमको, है ना। यानी कि कोलिन, एसिटाइल कोलिन से वर्ड आया था, सारी बातें समझ में आ रही होंगी। एसिटाइल कोलिन किस पे काम करते हैं? मस्करेनिक और निकोटिनिक रिसेप्टर्स पे। उन रिसेप्टर्स को जाकर के ये क्या करेंगे? ब्लॉक कर देंगे। क्लियर है बातें? वो रिसेप्टर जब ब्लॉक हो जाएंगे तो एसिटाइल कोलिन अपना काम नहीं कर पाएगा, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम अपना काम नहीं कर पाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूं ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। नहीं समझ में आई हैं तो फिर से कर रहा हूं, पुराना वाले लेक्चर एक बार पूरा मत देखो, स्टार्टिंग समझ लो, स्टार्टिंग का दस पंद्रह मिनट का लेक्चर देख लो तीनों के तीनों, तो उसमें एक बेसिक क्लियर हो जाएगा। जो लोग इस लेक्चर पे आ रहे हैं सीधा, और जो लोग पहले पढ़ चुके हैं आओ चलते हैं हम लोग, ठीक है। जो लोग साथ में चल रहे हैं उनको मजा आ रहा होगा और वो मेरा पैटर्न समझ रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं cholinergic blocking agent. क्या होते हैं ये cholinergic blocking agent? Drugs are a group of drug, एक है ना ड्रग्स का ग्रुप का ऐसा समूह है। मैं थोड़ा सा इसको चेंज कर लेता हूँ, कुछ बच्चों को थोड़ा सा प्रॉब्लम है कलर से, तो मैं इसको लाइट कलर लेने की कोशिश करता हूँ। ये चलो ठीक है। Cholinergic blocking drugs are the group of drugs that block the action of, किसका एक्शन ब्लॉक कर रहे हैं? एसिटाइल कोलिन का। किसका एक्शन ब्लॉक किया? मैंने बताया एसिटाइल कोलिन कहां काम करता है, एसिटाइल कोलिन किस नर्वस सिस्टम में काम करता है? पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में काम करता है। अब क्या फंक्शन करते हैं पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम? जाना पड़ेगा लेक्चर नंबर वन में, पूरा डिफरेंस दिया है मैंने, कौन क्या काम कर रहा है ना, उसको दिमाग में डालना पड़ेगा। चलो आओ देखते हैं आगे, ठीक है। अब साइनेप्स, कुछ बच्चे साइनेप्स नहीं समझ पा रहे होंगे और जो समझ रहे हैं वेरी गुड, वेल डन। तुम लोग क्या हो, पढ़ाई की तरफ अग्रसर हो। साइनेप्स क्या होता है याद आ गया ना, वो ये वाली कहानी, ठीक है, गुड। तो इस वाले पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्स कहते हैं। Synapse of cholinergic nervous system. Cholinergic nervous system किसको कहा गया है, यानी कि एसिटाइल कोलिन वाला, यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को ही कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम कहा गया है। तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को ही कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम किसको कहा गया है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। लिखते चलें और जो लोग नोट्स को निकालते चल रहे हैं वो लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर के नोट्स साथ में निकाल लें, ताकि जो वर्ड का मीनिंग मैं समझाता चल रहा हूं उसको साथ साथ में लिखते चलें। ओके, आगे देखते हैं क्या कर रहे हैं ये। दे ब्लॉक एसिटाइल कोलिन। तो देखो बच्चों, जो एसिटाइल कोलिन समझ गया है कि क्या होता है, बार बार इसलिए कह रहा हूं कि अब अगर मैं बार बार समझाऊंगा ना एसिटाइल कोलिन तो बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। तो एसिटाइल कोलिन क्या है, कहां काम करता है, वो तुमको पता होना चाहिए। ये सिंपली क्या ब्लॉक कर रहे हैं, एसिटाइल कोलिन को from binding cholinergic receptors, namely मैंने अभी बताया था कोलिनर्जिक रिसेप्टर कौन कौन से होते हैं, निकोटिनिक एंड मस्करेनिक। सिंपैथेटिक के कौन से थे, अल्फा बीटा वाले थे, याद आ रहा है, गुड। आ जाओ, यानी कि सिंपली इन रिसेप्टर को ब्लॉक करेंगे, रिसेप्टर ब्लॉक होते ही पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम अपना काम करना बंद कर देगा या कम कर देगा। आगे देखते हैं, cholinergic blocking drugs can be classified as, कैसे कैसे क्लासिफाई हो सकते हैं, on the basis of source, on the basis of mode of action. यानी कि हम लोग सोर्स और मोड ऑफ एक्शन के बेस पे, सोर्स के हिसाब से बात करें तो जो नेचुरली हमें प्लांट से मिल जाएंगे उनको नेचुरल कहेंगे, जो हम खुद आर्टिफिशियल बनाते हैं या आर्टिफिशियल और नेचुरल के कॉम्बिनेशन से बनेगा तो सेमी सिंथेटिक, प्योर सिंथेटिक जो हम प्योर आर्टिफिशियल मतलब लैब में केमिकल्स को मिला मुला के बनाएंगे, ठीक है। कुछ नाम दे रखे हैं यहाँ पर, एट्रोपिन है, बेलाडोना है, हायोसाइमाइन है, स्कोपोलामाइन है, एन आइसोट्रोपिन है, ठीक है, tropicamide है, हेक्सोसाइक्लियमिया है, डाइक्लोमाइन है, आइसोप्रोपामाइड है, क्लिडीनियम है, ग्लाइकोपायरोलेट है और ग्लाइकोपेंटो सॉरी cyclopentolate है। तो बात समझ में आ रही है, ये हमने किसके बेस पे कर दिया, on the basis of origin. Origin की जगह यहां पर एक चीज और लिख सकते हो, on the basis of source, on the basis of source. Clear है, चलें आगे। अब मोड ऑफ एक्शन के हिसाब से बात करें तो मोड ऑफ एक्शन के हिसाब से हमने इसको इस तरह से बांटा हुआ है, कौन कहां काम करेगा, ठीक है। तो जो मस्करेनिक को ब्लॉक करेगा, ठीक है, जो मस्करेनिक को ब्लॉक करेगा उसको हम क्या कहेंगे, एंटी मस्करेनिक। जो निकोटिनिक को ब्लॉक करेंगे उसको हम लोग क्या कहेंगे, एंटी निकोटिनिक। अब इसमें भी क्या होते हैं, सिलेक्टिव, यानी कि सिलेक्टिवली एम वन को ही करेगा, इसके भी फर्दर आगे होते हैं ना मस्करेनिक में एम वन एम टू करके, और नॉन सिलेक्टिव, ठीक है ना, ये किसी को भी कर सकता है। निकोटिनिक में, ठीक है ना, निकोटिनिक न्यूरॉन ब्लॉकर, ठीक है ना, और <coughs> आ, ये क्या हो गया, निकोटिनिक जो न्यूरॉन ब्लॉकर होगा, और निकोटिनिक जो न्यूरोमस्कुलर है ना, तो निकोटिनिक मसल से जो रिलेटेड आ रहा है, तो ये नर्व्स आ गया, यहां पर क्या आ गया, मस्कुलर वाला आ गया। तो इस तरीके से हमने क्या किया, इसको डिवाइड कर दिया एंटी मस्करेनिक और एंटी निकोटिनिक में। तो इसी हिसाब से हम इसको आगे क्या करेंगे, अब पढ़ते चले जाएंगे कौन सा ड्रग किसमें आ रहा है उसको देखते चलेंगे। तो ये इसका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है on the basis of mode of action, बहुत सिंपल है, on the basis of source, कहां से वो लोग हमको मिल रहे हैं। तो आओ देखें हम लोग आगे क्या हमारे पास। ओके, ये स्लाइड खत्म है, आगे चलते हैं हम लोग। आगे हमारे पास part A cholinergic blocking agent, क्या है ये, cholinergic blocking agent. तो आओ देखते हैं क्या है cholinergic blocking agent, क्या बोल रहा है। सबसे पहला आता है atropine sulphate और इसके ऊपर लगा हुआ है स्टार। बच्चों स्टार का मतलब पता है ना, इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर अपने कोर्स में मौजूद है। तो पहले समझते हैं क्या है एट्रोपिन। मैंने ये बताया नेचुरल है, कैसा है, नेचुरल है। An alkaloid originally from Atropa belladonna, कहां से निकलता है ये, एक प्लांट होता है एट्रोपा बेलाडोना जो कि फैमिली सोलेनेसी को बिलोंग करता है, ठीक है। और इस फैमिली के और भी पौधे हैं जो कि इसको क्या करते हैं, जिनके अंदर ये केमिकल पाया जाता है, ठीक है। तो Atropa belladonna but found in other plants mainly Solanaceae, जो सोलेनेसी फैमिली उसके अंदर मेनली पाया जाता है। और जो मेन प्लांट की बात कर देंगे तो ये तुमको प्लांट याद रखना है Atropa belladonna. Okay, atropine is anticholinergic medication, एक एंटीकोलिनर्जिक दवा है। अब एंटीकोलिनर्जिक बोलते ही दिमाग में आ जाना चाहिए ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को बंद करेगा। यूज टू ट्रीट, मेनली कहां ट्रीट होता है, pesticide poisoning as well as some types of slow heart rate, है ना। पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम क्या करता है, हार्ट बीट को स्लो करता है, बताया था मैंने, सिंपैथेटिक फास्ट करेगा, पैरासिम्पैथेटिक स्लो करता है। तो अगर किसी वजह से पैरासिम्पैथेटिक एक्टिविटी ज्यादा हो गई है या कोई और कारण है, हार्ट रेट स्लो हो रहा है, तो उसको भी ठीक करेगा ये। And decrease saliva production during surgery, ठीक है ना। पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम क्या करता है, जो सलाइवा होता है उसके प्रोडक्शन को कम करता है ना, ये भी इसका एक काम है। सॉरी डिक्रीज कर रहा है, यानी कि उल्टा कर रहा है, यानी कि जो पैरासिम्पैथेटिक है वो बढ़ाता है और ये इसको क्या कर रहा है, डिक्रीज करता है, ब्लॉक करेगा तो डिक्रीज हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर मेन क्या है, पेस्टिसाइड। पेस्टिसाइड है ना, जो घर में केमिकल्स होते हैं, कई बार किसी बच्चे ने गलती से खा लिया या कई बार कुछ सुसाइड करने के लिए खा लेते हैं, तो उसकी पॉइजनिंग को रोकने में काम आ रहा है, स्लो हार्ट रेट में काम आ रहा है। सलाइवा, हम लोग जब सर्जरी चलती है तो मुंह से कई बार थूक बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है ना, वो कई बार दिक्कत करता है। वो थूक क्या हो सकता है, दिक्कत क्या है, वो थूक क्योंकि अब हम लोग बेहोश हैं, मसल्स हमारी कंट्रोल में है नहीं बहुत ज़्यादा, वो थूक अगर फेफड़े में चला गया तो फेफड़े ब्लॉक हो जाएंगे और डेथ हो सकती है। तो इसीलिए सलाइवा नहीं बनना चाहिए ड्यूरिंग सर्जरी, उसको भी रोकता है ये। ओके, आगे देखते हैं। इट इज टिपिकली गिवन, खास करके इंट्रावीनसली नसों में दिया जाता है, और बाय इंजेक्शन इनटू मसल्स, या मतलब देना इंजेक्शन के थ्रू है, या मसल्स में दे दो या नसों में दे दो। इंट्रावीनसली मतलब आईवी, याद आया? ओके। और ये मसल्स, मसल्स को क्या बोलते हैं? I am, intramuscular. I am मतलब इंट्रामस्क्यूलर। ठीक है, आगे आते हैं। अब इसका, हाँ ये भी ड्रग्स मैं बता रहा हूँ, जैसे पहले वाला था, ये भी आंखों के लिए बहुत ज्यादा काम है इनका, ठीक है ना। Eye drops are also available which are use to treat uveitis. Uveitis क्या होता है? आंखों की तीन लेयर पता है, सबसे ऊपर की कॉर्निया, अंदर रेटिना, और बीच में एक लेयर होती है यूविया, बीच में एक लेयर पाई जाती है। आंखों की तीन लेयर होती हैं, क्या ये तुम लोगों को बच्चों याद है? तीन लेयर पाई जाती है आंखों में, है ना। सबसे अंदर कौन सी होती है? रेटिना, देन सबसे ऊपर स्क्लेरा होती है, बीच में एक लेयर होती है यूविया। याद है? थोड़ा बहुत कुछ याद आया होगा, ठीक है। तो बीच में यूविया पाई जाती है, उसमें अगर इंफेक्शन हो जाए, infection of middle layer, infection middle layer of tissue in the eye wall, आंख की जो मिडल लेयर होती है आंख जो दीवार की, उसमें अगर इंफेक्शन हो जाएगा तो ये काम करेगा, ठीक है। एंड अर्ली क्या लिखा है, एम्ब्लोपिया, या type of poor vision that happen in just one eye, ठीक है। एम्ब्लोपिया क्या होता है कि एक आंख बहुत ज्यादा कमजोर हो जाएगी और एक आंख नॉर्मल रहती है, और अर्ली मतलब स्टार्टिंग की स्टेज होगी तो, तो ये काम कर जाएगी दवा, कौन? atropine sulphate. फिर कहां काम कर सकती है? The intravenous solution usually begins working within a minute. जब हम आईवी देते हैं बॉडी के अंदर तो एक मिनट के अंदर काम करना शुरू कर देता है, और last half an hour to an hour, और एक घंटे से आधे घंटे में ये अपना लास्ट मतलब रहता है। लास्ट मतलब कब तक रहेगा? आधे घंटे से लेकर के एक घंटे तक ये बॉडी में अपना असर दिखाता है, ठीक है बच्चों। तो देखो यहाँ पर ये क्या आ गया, इसका जनरल इंट्रो आ गया कि ये क्या है दवा हमारे पास और क्या काम करेगी। अब केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर जो कि हमारे कोर्स में है, आओ देखें जरा केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। तो ओके, हम्म, तो देखो जरा यहाँ पर, अब यहाँ पे हमें एक चीज समझनी है, ये वाला पार्ट है ना कुछ बुक्स में बड़ा अजीब तरीके से दे रखा है, इस टाइप से, इस टाइप से, इस टाइप से करके अजीब अजीब से बना करके दे रखा है। तो मैंने सिंपल वाला स्ट्रक्चर उठाया है, ठीक है। स्ट्रक्चर सेम ही होता है बट कुछ बुक्स में थोड़ा सा अलग अलग, मतलब इसी को थोड़ा अलग बना रखा है। तो देखो यहाँ पर है क्या, हमें मेन ग्रुप पकड़ना होता है जो कि हमारा आईयूपीएसी का रूल होता है। तो अगर मैं मेन ग्रुप की बात करूं यहाँ पर, तो देखो मेन ग्रुप यहाँ पर क्या, एक सी ये है सी ओ और एक सी ये रहा सी ओ ओ। अगर यहाँ एच होता तो कार्बोक्सिलिक एसिड हो जाता, बट एच नहीं है, कोई ग्रुप लगा हुआ है, तो क्या हो गया ये ईस्टर, क्या हो गया ये ईस्टर, ठीक है। बात चलें, और ईस्टर का प्रीफिक्स जैसे कि C H three O H, यहां पर क्या हो गया ये, इसके लिए मैथ लगा और ओ एच के लिए क्या लग जाता है ऑल, तो ये क्या बन जाता है मीथेनॉल। तो ये ऑल जो था सफिक्स, उसी तरह ये ईस्टर, ये वाला ग्रुप क्या बन गया मेरे पास, ईस्टर, ठीक है ना। ये वाला ग्रुप क्या बना मेरे पास, ईस्टर बना, एक दो और एक ही आ जाएगा तीसरा, ठीक है ना। ये ईस्टर बन जाएगा। तो ईस्टर के लिए क्या लगता है लास्ट में, ओ एट, क्या लगता है, ओ एट, ठीक है ना। तो क्या लगा है, प्रोपेनोएट, एक सॉरी एक दो और ये तीन, तीन के लिए प्रॉप लगता है तो प्रोपेन ओएट हो गया। बाकी पूरा स्ट्रक्चर देखते हैं। टू पे क्या लगा हुआ है, ये ग्रुप क्या कहलाएगा, गुड, फिनाइल। कई बच्चों ने जवाब दे दिया कि सर ये फिनाइल है, सुनाई दे रहा है मेरे को <laughs> ठीक है, ये ग्रुप क्या हो गया, फिनाइल। तो देखो ये किस पे लगा हुआ है, टू पे लगा हुआ है, तो टू पे क्या लग गया, फिनाइल लग गया और प्रोपेनोइट हो गया, ठीक है। और सल्फ्यूरिक एसिड, क्योंकि सल्फेट है तो एसओ फोर और साथ में होता है हमारे पास यहाँ पर, ठीक है ना। तो उसकी बात अभी हम यहाँ पे नहीं कर रहे, हम केवल स्ट्रक्चर ले लिए हैं यहाँ पर। ओके, अब देखो, अब इसकी तरफ आते हैं, ये स्ट्रक्चर को कैसे समझा जाए। इसको स्टार्ट कहाँ से करेंगे हम लोग, हम्म, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, वन टू थ्री, यहाँ से करते हैं तो वन टू थ्री, फिर भी थ्री आ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ता। फोर फाइव सिक्स सेवन और ये रहा नंबर एट, ठीक है ना। अब आठ पर ये देख लो खाली डंडा, यानी कि यहां पर क्या लगा होगा, सी एच थ्री होगा, है ना। जो खाली होते हैं, जो जॉइंट्स होते हैं वो भी सी होते हैं, जो खाली एंड होते हैं वो भी सी होते हैं, ठीक है। ये सी लगा तो आठ पर क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है। और आठ पर एजा, नाइट्रोजन के लिए टर्म क्या आता है, एजा, ठीक है ना। एस सल्फर होता तो थायो, ऑक्सीजन होता तो ऑक्सा, तो नाइट्रोजन के लिए क्या आता है, एजा। अब ये क्या कर रहा है, दो रिंग बना रहा है, एक रिंग ये रही, जरा गौर से देखना, one seven six five eight one, एक रिंग ये रही, ठीक है। एक रिंग, रिंग की भ्रमण की बात करूं मैं तो one seven six five eight one, एक रिंग ये हो गई, एक रिंग हो रही है one eight five four three two one, दूसरी रिंग ये हो गई, दो रिंग हो गई। तो कौन बना रहा है, एजा बना रहा है एट पर, तो दो रिंग बन रही तो बाई साइक्लो। ये बात क्लियर हो गई, क्लियर है। दो रिंग दिख रही हैं, ये देखो एक रिंग, ठीक है, और फिर ये वाली, और दूसरी रिंग बना दूं अगर मैं तो दूसरी रिंग, दूसरी रिंग के लिए कलर ले लें, कलर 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 ये वाला ले लें, तो दूसरी रिंग ये तुम लोगों को दिख रही होगी, ठीक है, क्लियर है। तो ये दो रिंग है मेरे पास, अब इसको मैं हटा देता हूं ताकि क्लियर हो सके, ठीक है। अब ये क्या लगा हुआ है, थ्री डॉट टू डॉट वन, इसमें क्या है, जो ये ब्रिज बन रहा है वन और फाइव पर क्या बन रहा है, ब्रिज बन रहा है, ठीक है। वन और फाइव पे क्या बना हुआ है, ब्रिज। तो देखते हैं यहां पर क्या है, ये थ्री, यानी कि ब्रिज के, ब्रिज जो बन गया है उसके एक तरफ और दूस-, दूसरी तरफ, या ब्रिज में इधर उधर कितने वो लगे हुए हैं, तो एक, दो और तीन, तीन लगे हुए हैं कार्बन, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे थ्री आ गया, ठीक। फिर एक और दो, ये दो लगे हुए हैं, और ये इधर इसी ब्रिज पर एक ये लगा हुआ है, तो ये वन, तो three dot two dot one जो सबसे ज्यादा नंबर होते हैं उसको सबसे पहले, फिर दूसरे को, फिर तीसरे, यानी कि जो बाईसाइक्लो बन रहा है उसमें एक तरफ कितने कार्बन है और एक तरफ कितने कार्बन, हमें ये बताना पड़ेगा ना कि रिंग में जो बाईसाइक्लो हो सकता है ऐसी रिंग बनी होती है तो एक तरफ चार होते एक तरफ दो होते, तो इससे हमें पता चलता है कि ब्रिज कहां पर है एग्जैक्टली, क्या कहां पर है, ब्रिज कहां पर है। ओके, और ये है क्या आठ, तो ये हो गया क्या ऑक्टेन, जुड़ा किससे है थ्री से, तो थ्री और आइल है ना, मिथाइल आइल होता है तो पता ही है, थ्री पर वन टू थ्री, थ्री पे ओ एच, ओ एच के लिए क्या वर्ड होता है हाइड्रोक्सी, तो लो देखो हो गया नाम पूरा, थ्री मिथाइल एट एजा, एजा क्यों है क्योंकि नाइट्रोजन है, bicyclo three dot two dot one octane three yl three hydroxy two पे फिनाइल, ये रहा फिनाइल, ठीक है, प्रोपेनॉइड सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। अब क्या करोगे, जिसको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है थोड़ा सा रिवाइंड करो वीडियो को और इसको वापस से रिपीट कर लो, क्लियर है, चलें आगे। ओके, यूज की बात करें तो अब तो यूज हमको दिख गया, हमने स्टार्टिंग में देख लिया था, यूज टू ट्रीट ब्रैडाइकार्डिया। अभी जो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा हार्ट को लेकर के, वहां सारी डिजीज डिस्कस कर लेंगे थोड़ी सी। स्लो हार्ट रेट, ब्रैडाइकार्डिया क्या होता है, स्लो हार्ट रेट होता है। It is given just before general anaesthesia, जो जनरल एनेस्थीसिया होता है उसका जस्ट पहले देते हैं to reduce saliva secretion. As an antidote, हम लोग एंटीडोट यानी कि कोई दवा का ओवरडोज हो जाए या जैसे कि इंसेक्टिसाइड पॉइजनिंग, उसका एंटीडोट की तरह भी ये काम करता है। Next, use to reverse the muscle relaxant, जो मसल रिलैक्सेंट है, मसल रिलैक्सेंट कौन होती है, parasympathetic nervous system. Muscle relaxant का काम कौन कर रहा है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो मसल मसल रिलैक्सेंट का एंटीडोट यानी कि अगर उसका ओवरडोज हो जाए सर्जरी के दौरान या किसी और टाइम पर, तो उसको भी काट की तरह ये काम करेगा। एंटीडोट पता है ना, व्हाट इज एंटीडोट? जो कोई मेडिसिन अगर ओवरडोज हो जाए तो उसका असर, देखो कोई मेडिसिन खा ली, जैसे जहर खाया, पॉइजनिंग है ना, अगर वो जहर अपना पूरा असर दिखा देगा तो डेथ हो जाएगी। तो जब तक वो अपना पूरा असर दिखाए उससे पहले ही अगर हम ये दवा दे दें तो वो उसका असर को पहले ही काट देगा, खत्म कर देगा। That is called antidote. Stability storage, ठीक है, ये बच्चों वाली बातें हो गई, अब तो मेरे ख्याल से इजीली कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत है ही नहीं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग फॉर्मुलेशन में, तो इंजेक्शन सॉल्यूशन, इंजेक्शन के <coughs> इंजेक्शन के सॉल्यूशन के रूप में मौजूद है, आई ऑन आई ऑइंटमेंट के रूप में मौजूद है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे पास ये ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन के रूप में मौजूद है, और टैबलेट्स और इंजेक्शन सॉल्यूशन, ठीक है। ब्रांड नेम की बात करें तो डोनाटल, एट्रोमेड, आइसोप्टो एट्रोपिन और एट्रापार के नाम से मार्केट में क्या है ये अवेलेबल है। ओके, ठीक है, तो देखते हैं आगे। तो ब्रांड नेम हो गया इसका, क्लियर है। नेक्स्ट ipratropium bromide, क्या नाम है? Ipratropium bromide. Ipratropium bromide sold under the trade name Atrovent. जो इसका मेन ट्रेड नेम है वो क्या है? एट्रोवेंट है, ठीक है। एट्रोवेंट जब काफी कॉमन पॉपुलर ड्रग है इसकी, <coughs> और भी है, एट्रोवेंट काफी पॉपुलर है। इट इज सिंथेटिक डेरिवेटिव, कैसा है ये? ऑफ अल्कलॉइड एट्रोपिन। एट्रोपिन का ये सिंथेटिक डेरिवेटिव है विद एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टी। ऑब्वियसली बात है, एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है तो वही होगा। लेकिन हाँ है ना, कुछ बच्चे सोचते होंगे ये क्यों लिख रहे हैं सर, ये तो पता है ना हमें, पता नहीं है, एग्जाम में नाम आएगा केवल ipratropium bromide, तो तो लिखोगे कि हाँ ये क्या है, बताओगे ना टीचर को, समझाओगे कि क्या चीज है, तब ये लाइन लिखनी पड़ेगी। It is use to treat symptoms of chronic obstructive pulmonary disease. याद आया हमने क्या था, लंग्स में सिकुड़न हो जाती है या जो एल्वियोलाई है वो डैमेज होंगी, तो chronic obstructive pulmonary disease, asthma. Okay, it is used by inhaler, सूंघ लो या नेबुलाइजर। नेबुलाइजर क्या होता है, जो देखा बच्चों को जब जकड़न हो जाती है छाती पे तो ये एक नाक पे लगा करके थोड़ी देर के लिए भाप दी जाती है डॉक्टर्स के यहाँ, देखा होगा, वही कहलाता है नेबुलाइजर। ऑनसेट ऑफ एक्शन, कब इसका एक्शन शुरू हो जाता है देने के बाद, 15 से 30 मिनट के अंदर, और कब तक रहता है लास्ट, मतलब कब तक रहेगा, टू अप टू 5 आवर, लगभग 5 घंटे तक ये रहता है। केमिकल स्ट्रक्चर कोई स्टार नहीं है तो केमिकल नेम स्ट्रक्चर अपने कोर्स में नहीं है। जिनको डर लगे बच्चे वो आगे बढ़ जाएं, जो सीखना चाहते हैं वो यहाँ मेरे साथ रहें और देखें कि ये क्या हो रहा है। पूरा स्ट्रक्चर देखो वही दिख रहा है, मजा आएगा इसमें देखो, ठीक है। अब देखो क्या है, पूरा स्ट्रक्चर वही है। यहाँ पर ये एक सी, कलर चेंज कर लें, ये एक सी, ये एक सी और ये एक सी, तो प्रोपेनोइड तो वही आ गया, ठीक है। एक फिनाइल, ये फिनाइल हो गया 2 पर, तो 1 2 3, अगेन क्या है, ईस्टर है तो प्रोपेन, और 3 है तो प्रोपेन और ओइट हो गया। ब्रोमाइड के लिए बी आर का ब्रोमाइड लगा दिया। <laughs> ओके, इस तरफ आते हैं। इस बार एन पर क्या है, 1 2 और 3 है ना, 1 2 और 3 क्या लगा हुआ है, 8 पर, और एक तरफ क्या लगा हुआ है ये सी एच थ्री, तो 8 पर ही एक मिथाइल लगा हुआ है और 8 पर ही प्रोपेन लगा हुआ है, और ये 1 2 3 प्रोपेन 2 से जुड़ा हुआ है तो 2 आई लग गया। बात समझ आए, जिससे जुड़ा होता है उसी के लिए आई, उसी वो वाला नाम लिखा जाता है। और इस बार देखो क्या है, एजोनियम, ये आयन है, इस बार प्लस का चार्ज लगा हुआ है ना ये, तो इसीलिए एजोनिया, एजोनियम होता है ना, तो एजोनिया, क्योंकि इसमें प्लस का चार्ज है, पहले वाले प्लस का चार्ज नहीं था। अब बाईसाइक्लो तो दिख ही रहा है, one two three four five six है ना, बाईसाइक्लो तो है ही। इसमें वही ना, वही आ गया one two three four five six seven और ये एट। बाकी कहानी सेम है थ्री टू वन वाली, और ऑक्टेन थ्री आइल थ्री से जुड़ा हुआ है। केवल क्या चेंज आया यहाँ पर, एक ये प्रोपेन वाला एक्स्ट्रा लग गया है, बाकी पूरा स्ट्रक्चर पहले की तरह सेम है, है ना। मजा आया समझने में, सीखने में अच्छा लगा होगा। ओके, आगे आते हैं। तो आगे देखें अगर हम इसको, तो यूज की बात करें, use to control and prevent symptoms like wheezing and shortness of breath. Wheezing क्या होता है बच्चों, वीजिंग बता सकते हो? Wheezing, what is wheezing? Wheezing जब हम लोग कई बार सांस लेते हैं ना तो कफ से जब ऐसे जकड़न जैसी आवाज आती है, उसको कहते हैं वीजिंग, है ना। जो सांस लें और खर्र खर्र की आवाज आती है, दैट इज कॉल्ड वीजिंग। मतलब नॉर्मल सांस ले रहे हैं, होश में है, ये नहीं खराटे वाला, नॉर्मल है, ठीक है ना। वीजिंग जो सर सर की आवाज आती है, बच्चा सांस लेता है खर्र खर की आवाज आती है, क्योंकि पूरा जकड़ा हुआ है छाती। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस नहीं आ रही है, ठीक है, कोई जकड़न हो गई है छाती में, यानी कि लंग्स में। कॉज्ड बाय लंग डिजीज, ऐसा हो क्यों रहा है? जाहिर सी बात है सांस में दिक्कत होगी तभी खर खर की आवाज आएगी, सांस लेने में दिक्कत होगी। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ का मतलब सांस लेने में दिक्कत, लिख लो, सांस लेने में दिक्कत। वीजिंग जो सर सर की आवाज आती है सांस जब जकड़न हो जाती है, ठीक है। Caused by lung disease, lung disease क्या है? Chronic obstructive pulmonary disease, discuss कर चुके हैं हम कई बार लेक्चर में, सीओपीडी विच इंक्लूड ब्रोंकाइटिस। क्या होता है bronchitis? Inflammation of bronchi, inflammation of bronchi, याद आया, ये ब्रोंकाई होते हैं ये इस टाइप से, ठीक है। एंड एम्फाइसेमा, एम्फाइसेमा क्या होता है? जो एल्वलाई होती है वो थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, रप्चर हो जाती है, कुछ मतलब दो तीन होगी रप्चर हो गई, एक बड़ी बन जाती है, तो दिक्कत होती है एम्फाइसेमा में। एल्वलाई की प्रॉब्लम होती है एक तरह से, कई सारी एल्वलाई जो होती हैं, एल्वलाई समझ रहे हो ना, एल्वलाई क्या होती हैं? एल्वलाई जो लास्ट में जाके इस तरह गोल गोल रहती हैं ये, है ना, ये कई सारी कई बार क्या होती है, बीच के ब्रेक कर जाती है और ये एक जैसी हो जाती है। अब इतनी बड़ी हो गई है, जबकि पहले छोटी छोटी थी तो उसमें ज़्यादा ऑक्सीजन आ सकती थी, अब ऑक्सीजन हमको कम मिलेगी, ठीक है। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज में वही सेम कहानी है, इसमें कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो स्प्रे और सॉल्यूशन के रूप में मार्केट में अवेलेबल है, स्प्रे के रूप में मिलता है, है ना, मुंह में डालते हैं और सॉल्यूशन के रूप में मिलेगा। ब्रांड नेम की बात करें तो एट्रोवेंट ऊपर डिस्कस किया था, Ipravent, ipratropium inhalational solution, ipratropium inhalational aerosol. Solution मतलब जो लिक्विड फॉर्म में रहेगा, एरोसोल मतलब जो स्प्रे फॉर्म में आएगा, जब हम लोग लेंगे तो स्प्रे के फॉर्म में अंदर जाएगा। क्लियर है बातें?
ओके, वो पार्ट खत्म हो गया। सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है synthetic, synthetic cholinergic blocking agent, यानी कि ये सारे कैसे हैं, आर्टिफिशियल हैं। पहला आता है tropicamide. अब tropicamide क्या है हमारे पास, स्टार नहीं है तो केमिकल नेम स्ट्रक्चर नहीं है, बट हम पढ़ेंगे सीखेंगे, मजा आ रहा है आईयूपीएसी करने में। बहुत से बच्चों को थोड़ा सा क्या है कि आईयूपीएसी की जो क्लास छूटी हुई है वो ऐसी कवर हो जाएगी तुम लोगों की, ऐसी समझ में आ जाएंगी काफ़ी सारी चीज़ें। लूंगा उसका लेक्चर भी लूंगा मैं, ठीक है ना, प्रॉपर लेक्चर लूंगा। लेकिन अभी क्या है, कुछ बच्चे कह रहे थे लेक्चर करने के लिए, लेकिन अभी क्या है कि ये कोर्स आगे बढ़ गया है, बहुत से बच्चों के अभी सेशनल एग्जाम भी हैं, एग्जाम में अभी आगे वाला कोर्स आएगा, तो इसको खत्म कर लें, उसको फिर पूरा करेंगे आराम से। Tropicamide sold under the brand name Mydriacyl. Okay, it is a medication used to dilate. अब देखो डायलेट वगैरह बच्चों मैं पहले बता चुका हूं ना, डायलेट मतलब फैलाना, pupil and help in examination of eye. आंख को जब अंदर से देखना होता है तो आंख की जो आगे का पार्ट और लेंस वगैरह देखना होता है, पीछे का हिस्सा देखना होता है, तो उसको हम फैला देते हैं ताकि उसके आर पार अंदर तक देख सकें। तो प्यूपिल जो होती है, पुतली जो होती है आंख काली वाली, उसको फैला दिया जाता है। It is applied as eye drop, ठीक है। It affect occur 40 minute within, इसके अंदर अंदर 40 मिनट के अंदर अंदर, विद इन मतलब अंदर अंदर, 40 के अंदर अंदर, and last for up to a day, और एक दिन तक इसका असर रहता है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं काफी सिंपल है हमारे पास। नेम क्या है, प्रोपेनअमाइड। तो देखो यहाँ पर क्या है हमारे पास, हम्म, ओके, एन इथाइल स्टार्ट करते हैं, प्रोपेनअमाइड ले लें। अमाइड क्या होता है, सी ओ एन एच टू, ठीक है। तो देखो यहां पर क्या है, सी ओ एन और एच टू होना चाहिए था, लेकिन ये दोनों इसके पार्ट क्या भरे हुए हैं, तो इसके हम नेमिंग करेंगे, आओ देखते हैं, ठीक है। अब प्रोपेन कैसा हो गया, ये वन टू है ना, वन, ये वाला कार्बन होगा यहाँ पर, ये भी कार्बन है, तो ये क्या हो गया टू और ये क्या हो गया थ्री, तो ये क्या हो गया प्रोपेन हो गया। तो एन पर इथाइल, इस एन पर इथाइल वन और टू इथाइल हो गया, थ्री पर हाइड्रोक्सी हो गया, टू पर फिनाइल है, इस टू पर ये ग्रुप लगा हुआ है क्या, फिनाइल है, ठीक है। और एन पर ही क्या लगा हुआ है, ठीक है, पायरिडीन, ये पायरिडीन लगा हुआ है, वन टू थ्री और फोर से ये जुड़ा हुआ है, तो फोर आइल और ये वाला कार्बन मिथाइल, और ये आ गया प्रोपेनामाइड। क्लियर है? तो जो अभी हम सीखेंगे बच्चों, जो फंक्शनल ग्रुप में प्रायोरिटी में सबसे ऊपर होता है उसको हम लोग पेरेंट चेन में लेके जाते हैं, बाकी को ग्रुपिंग की साइड में नेमिंग करते हैं। बहुत ईजी है नेमिंग, मैं सिखा दूंगा, परेशान नहीं होना। आगे आते हैं, uses. It is used to dilate pupil for eye examination, पढ़ लिया हमने ऊपर। It is used for cycloplegia, मतलब होता क्या है, paralysis of ciliary muscles of the eye. जब हम लोग आंख का एग्जामिनेशन करते हैं तो सीलियरी मसल्स क्या होता है, वो आंख के लेंस को फोकस करवाती है, वो अपना काम करना छोड़ देती है, पैरालिसिस होगी थोड़ी देर के लिए, ताकि डॉक्टर जब एग्जामिन करे तो प्रॉपर उसका एग्जामिन कर सके, उसमें कोई दिक्कत ना आए।
Reduction of sialorrhoea, hyper salivation और एक्सेसिव ड्रूलिंग। बच्चों में जब होता है ना बहुत ज्यादा सलाइवा निकलता है, ड्रूल, थूक, लार्वा, सलाइवा निकलता रहता है, कुछ लोगों, कुछ लोगों में भी निकलता है। आई थिंक वाली मूवी देखी होगी, कौन सी मूवी? uh, एक मूवी है ना वो शाहरुख खान वाली है ना, उसमें एक टीचर होता है, बोलता है, उसके मुंह से थूक निकलता है। हम्म, मेरे को याद नहीं आ रही है, शायद किसी ने बताना कमेंट करके कौन सी है, ठीक है ना। तो हाइपर सलाइवेशन, ओके आगे आते हैं stability and structure. Stability structure की बात करें तो store at room temperature, keep away from light, do not refrigerate. अब कॉमन चीज है, keep contain, keep container tightly closed, ठीक है ना, ये बातें जनरल लिख सकते हो। रूम टेम्परेचर एक जनरल है, किसी में भी लिख दो। इंजेक्शन और ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन दोनों के रूप में मौजूद है। ऑप्थेल्मिक मतलब आंख, ऑप्थेल्मिक मतलब आई से रिलेटेड रहेगा। ब्रांड नेम की बात करें तो मिड्रियासिल, पैरामिड और मिड्रियोपिक के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल है। मैं फिर कह रहा हूं बच्चों, ब्रांड नेम एक ऐसी चीज है, एक चीज बता दे रहा हूं मैं, एक तो पहली चीज ये है, कोशिश करो कि जैसे जो पढ़ते हो ना, जैसे कि क्या है ये हमारे पास tropicamide, तो tropicamide, माइड से मेड्रियासिल, पैरामिड, मेड्रोपिक, तो नाम से ही ज्यादातर ब्रांड बनते हैं, ठीक है। और अगर तुमको ये ब्रांड डिफिकल्ट लगते हैं लिखने के लिए तो नेट पे सर्च करोगे tropicamide ब्रांड्स, गूगल पे जाओ तो इतने सारे ब्रांड निकल के आ जाएंगे। जो तुमको सिंपल लिखता है वो तुम लिख सकते हो, कोई कंपलसरी नहीं है ये कि तुम्हें यही लिखने हैं। बात समझ में आ गई है, ब्रांड लिखने हैं, ठीक है। ओके आगे आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास cyclopentolate hydrochloride. Cyclopentolate hydrochloride की बात करें अगर हम लोग तो क्या कह रहा है, ये मस्करेनिक एंटागोनिस्ट है, ठीक है। It is commonly used as an eye drop के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है ड्यूरिंग पेडियाट्रिक, पेडियाट्रिक, पेडियाट्रिक मतलब बच्चे, पेडियाट्रिक मतलब क्या है, बच्चे। बच्चों का जब आई एग्जामिनेशन किया जाता है तब इसकी जरूरत ज्यादा पड़ती है, ठीक है, टू डायलेट द आई। जो डायलेशन है इसके टर्म मैंने पहले डिस्कस कर चुका हूं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेड्रियाटिक बोलते हैं। And prevent the eye from focusing, है ना, बच्चों को, बच्चे क्या करते हैं उनकी आंखें इधर उधर देखते हैं तो उनकी फोकस होती रहती है, तो हमें उसको रोकना किस तरीके से, ठीक है, दैट इज साइक्लोप्लेजिक, यानी कि सिलियरी मसल्स को पैरालाइज करना है ताकि उतनी देर के लिए वो बच्चा आंख से क्या फोकस ना कर पाए और हम इजीली उसकी आंख की बारीकी से जांच कर पाए। अच्छा, बड़ों में क्या होता है उसमें भी करते हैं हम लोग, लेकिन वो उसमें क्या बच्चा बोल दो यहाँ देखो तो यहाँ देखता है, यहाँ देखो तो यहाँ देखता है, बच्चा ऐसा नहीं कर पाता है। चलो आगे देखो क्या बोल रहा है, साइक्लोपेंटोलेट और atropine can also be administered. Administered मतलब दी जाती है दवा के रूप में, और एडमिनिस्टर्ड वर्ड इसलिए भी लिखा जाता है दवाइयों में बच्चों, एडमिनिस्टर का एक्चुअल मीनिंग होता है डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया हुआ।
एडमिनिस्टर्ड का मतलब क्या होता है, डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया हुआ, इसीलिए वर्ड अक्सर आप तुम्हें देखने को मिल जाएगा ये, ठीक है। वरना हम कह सकते हैं it is also taken, taken भी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, अंडरस्टूड हो जाएगा वो, ठीक है। To reverse muscarinic and muscarinic effect, यानी कि अगर कोई किसी ने आकर के मस्करेनिक रिसेप्टर को एक्टिवेट कर दिया बहुत ज्यादा, एक तो उसको रिवर्स करना है, दूसरा क्या है, central nervous system effect of indirect cholinergic administration. अगर कहीं हमने एंटी एसिड, अ, जो कोलिनोमिमेटिक एजेंट है जो इनडायरेक्ट वाले हैं, एंटी एसीएचएस, ठीक है ना, एसिटाइल कोलिनेस्टरेज, अगर वो हमने गलती से ले रखी है जिसकी वजह से पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम बहुत ज्यादा एक्टिवेट हो गया है, उसके इफेक्ट को रिवर्स करेंगे कौन, cyclopentolate hydrochloride, ठीक है, cyclopentolate hydrochloride. अब अगर बार-बार ये लिखने में दिक्कत है तो एग्जाम में क्या करोगे, इसके लिए लिखोगे इट इज, अच्छा इट लिखना है, इज लिखा हुआ है, it is the hydrochloride salt of cyclopentolate, ठीक है ना, बार-बार नाम लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे क्या लिख सकते हो, इट लिख सकते हो, अंडरस्टूड हो जाएगा कि ये लिखा हुआ है। जैसे यहाँ लिखा है it acts more quickly than atropine, atropine से ज्यादा ये फास्ट काम करता है and has a shorter duration of action, इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन छोटा होता है, ठीक है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर, इस पे स्टार नहीं है तो इसका मतलब साफ है कि ये अपने सिलेबस में नहीं है, बट हमको करना है तो आओ समझते हैं इसको। तो देखो यहाँ पर फिर से वही कहानी है, एक सी ये रहा, एक सी ये रहा, फिलहाल यहाँ दो ही सी दिख रहे हैं, तो यहाँ पर होना चाहिए इथाइल जैसी कोई चीज होनी चाहिए। तो इथाइल के लिए देखो यहाँ पर क्या लिखा है, एसीटेट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, एसीटेट। तो एसीटेट की जगह हम लोग एक वर्ड लिख सकते हैं इथनोएट, क्या लिख सकते हैं, इथनोएट। ओके, अब देखो क्या है, अब इसके एक सी पर तो फिनाइल लगा हुआ है, और ये क्योंकि जिसपे ये वाला सी को प्रायोरिटी देते हैं नंबर वन, और ये आ गया नंबर टू, इस पे क्या लगा हुआ है, फिनाइल लगा हुआ है, ठीक है। आगे आते हैं, अब टू पर ही क्या लगा हुआ है, टू पर एक तो ये रिंग डायरेक्ट जुड़ रही है, ठीक है, और इसी रिंग के पहला, इसको मैं वन नंबर दे दूं, इसी रिंग में पहले में क्या लग रहा है, OH लग रहा है, ठीक है। तो टू पर क्या है, डाई मिथाइल अमीनो, सॉरी ये टू इधर वाला है, ये टू वही मैं कहूं, ये टू, ये टू ये वाला है। टू पर क्या लग रहा है, वन पर हाइड्रोक्सी साइक्लो एक दो तीन, मतलब एक दो तीन चार और पांच, ठीक है। तो पेंटाइल हो गया और ये वन से जुड़ा हुआ है, तो वन पे हाइड्रोक्सी लगा हुआ है, साइक्लोपेंटाइल लगा हुआ है, ठीक है, और ये जुड़ा किस पे, टू पे लगा हुआ है। अब इधर ये वाला ग्रुप बच गया हमारा। अब यहां देख लेते हैं हमारे पास क्या है, वन और टू, तो ठीक है, यहां पर क्या है, और इस पर एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है, तो टू पर डाई मिथाइल, टू पर डाई मिथाइल अमीनो लगा हुआ है, दिस इज डाई मिथाइल, एक मिथाइल और एक मिथाइल और ये अमीन, अमीन के लिए क्या होता है, एन एच टू होता है, बट लेकिन ये दो एच हट करके दो सी एच टू जुड़ गए हैं, और ये वन और टू इथाइल, क्लियर है बात? तो नेमिंग को अगर सारी नेमिंग मैं कह रहा हूं इसलिए करो, नेमिंग बहुत स्ट्रांग हो जाओगे, सीख जाओगे बहुत अच्छे से नेमिंग। भले मैं ये नहीं कह रहा कि इनको याद करो, इनको बस देख करके ना एक बार इनका नाम लिखने की कोशिश करो, सारे प्रैक्टिस के लिए हो जाएंगे तुम्हारे पास ये, ठीक है। तो नेमिंग तुम्हारी बहुत अच्छी हो जाएगी, नेमिंग से डर भाग जाएगा तुम्हारा। आगे देखते हैं यूज। तो ठीक है, producing mydriasis, cycloplegia during diagnostic procedure, it is used to reverse the muscarinic of indirect cholinomimetic antigen administration, ठीक है। एंटी एसीएचएस का एडमिनिस्ट्रेशन जो हम ऊपर डिस्कस किए थे उसको हमने यहाँ वापस लिख दिया है। स्टेबिलिटी और स्टोरेज वही सारी बातें सेम है, रूम टेम्परेचर पर रखना है, keep away from light, do not refrigerate, keep container tightly close. Formulation में इसका क्या है, सोल्यूशन के रूप में है, आई सोल्यूशन, ठीक है। ब्रांड नेम की बात करें तो पेंटोलेट के नाम से है, साइक्लोजिल के नाम से है और साइक्लोपेंट के नाम से है। तो ये पार्ट तो मेरा सिंपल है मेरे ख्याल से, ये पार्ट अगर आप बना के भी लिखना चाहो तो एक बार को थोड़ा सा लॉजिक लगा के बना के लिख सकते हो, बहुत ईजी है। सबसे ज़्यादा याद करने वाली चीज़ क्या है, एक तो ड्रग का नाम किस कैटेगरी में आता है, क्या काम करता है, वो अगर याद हो गया और साथ में उसका स्ट्रक्चर, तो बाद बाकी बातें ये दो तीन पॉइंट तो बना के लिख सकते हो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास clidinium bromide. क्या है clidinium bromide? Is the bromide salt of clidinium. Clidinium, clidinium का ब्रोमाइड साल्ट होता है ये। तो कह रहा है clidinium bromide is a an anticholinergic specially muscarinic antagonist. कैसा है ये? स्पेशली मस्करेनिक एंटागोनिस्ट ड्रग है। It may help symptoms of cramping and abdominal stomach pain by decreasing stomach acid and slowing the intestines. अब करता क्या क्रैम्प। क्रैम्प का मतलब होता है पेट में जो ऐंठन सी उठती है, है ना, पेट में जब ऐंठन उठती है, जैसे कभी बार लूज मोशंस होते हैं उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद या फिर जो, आ, फीमेल्स में जो ड्यूरिंग पीरियड्स के टाइम पे जो पेन्स होते हैं उनको हम क्रैम्प बोल सकते हैं, क्रैम्प उसी को क्रैम्प बोलते हैं, ठीक है। तो क्रैम्प मतलब पेट की ऐंठन, जो पेट में ऐंठन उठ रही है, लिख लो हिंदी में चाहो तो। क्रैम्प मतलब क्या होता है, ऐंठन। मसल क्रैम्प बोलेंगे तो मसल्स में जो ऐंठन, ऐंठन मतलब जो दर्द टाइप का उठता है, मरोड़ देके, एग्जैक्ट वर्ड आया, जो मरोड़ देके दर्द उठता है उसे क्रैम्प कह देते हैं हम लोग, ठीक है ना। हिंदी में बोलते हैं मरोड़ देके, बोलते नहीं बोलते हैं, ठीक है। आ जाओ। इट मे हेल्प सिम्टम्स, ये सिम्टम्स दूर करेगा, जड़ नहीं काटता है, ठीक है। सिम्टम्स ऑफ क्रैम्पिंग एब्डोमिनल, ठीक है। अच्छा देखो एब्डोमिनल और अब्लिक स्टमक, क्या दोनों चीजें अलग हैं? तो आंसर है यस। एब्डोमेन ये पूरा होता है, क्या दिख रहा हूं, दिख रहा हूं मैं एब्डोमेन, <laughs> एक मिनट, एब्डोमेन ये पूरा वाला पार्ट होता है और स्टमक हमारा ये लेफ्ट साइड में होता है ना, ऐसे आकर के लेफ्ट साइड में स्टमक होता है, पता है ना। एब्डोमेन पूरे हिस्से को कहते हैं इसको। ओके, तो abdominal oblique stomach pain, stomach pain क्यों करता है ज्यादातर? स्टमक में कई बार ज्यादातर एसिड ज्यादा सिक्रीट हो जाता है, तो वो एसिड क्या करता है, दर्द करवाता है पेट में, तो उसको डिक्रीज करेगा और इंटेस्टाइन के मोशन को थोड़ा कम कर देता है, जिससे कि क्या होता है, जो ऐंठन या दो क्रैम्प आ रहे होते हैं, दर्द होता है, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। फिर क्या कह रहा है, it has a role as a parasympatholytic, lytic word बता चुका हूं, लाइटिक मतलब तोड़, तोड़ना, तो पैरासिम्पैथोलाइटिक उसको उसका एंटी काम करेगा, यानी तोड़ की तरह काम करेगा, उसको तोड़ेगा। एंड एंटी स्पास्मोडिक, है ना, स्पास्म मतलब वही ऐंठन, drug and anti arrhythmia drug जो हार्ट के लिए स्लो हो जाता है उसमें काम करता है, यानी कि रिदम जब बिगड़ता है। इट इज क्वाटरनरी अमोनियम, देखो क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट है, ये उसमें भी लिख सकते थे। And an organic bromide salt, organic मतलब कार्बन कंटेनिंग ब्रोमाइड साल्ट है, ठीक है। It contain clidinium, it derives from benzoic acid and three quino, quinuclidinol, ठीक है। अब ये थोड़ा सा यहाँ पर ये स्ट्रक्चर बने हुए हैं क्विनोक्लिडिनॉल के, ठीक है, देख लेते हैं, याद आए तो ठीक, वरना चाहो तो इस पार्ट को यहाँ से हटा सकते हो, स्ट्रक्चर तुम यहाँ पे दे ही रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Okay, chemical name and structure की बात करें तो देखो यहाँ पर फिर वही कहानी है, मेरा मेन ग्रुप तो ये रहा एक और ये दो, एक और ये दो। अब देखो दो पे क्या क्या लगाओ, दो पे ये क्या चीज है बता दो, दिस इज हाइड्रोक्सी, ठीक है ना, ये क्या है फिनाइल, ये क्या है फिनाइल, तो टू पे दो फिनाइल लगे हैं, टू पे हाइड्रोक्सी लगा है, टू टू डाईफिनाइल लगा हुआ है, और जैसा कि मैंने कहा एसिटेट बोल लो या इथनोएट बोल लो, और ब्रोमाइड है। और देखो वन पे क्या लगा हुआ है, इस तरफ आ जाते हैं, तो यहां पर देखो जरा वन पे क्या लगा हुआ है, वन मिथाइल, ओके ये आ गया वन टू एंड थ्री, क्योंकि ये किनारे पे है इस बार, बीच में नहीं है। उस वाले में क्या था जो पहले कर रहे थे वो बीच में ब्रिज बना रहा था, इस बार ये ब्रिज नहीं बना रहा। तो वन टू थ्री, ठीक है, थ्री से जुड़ा हुआ तो थ्री आई ले रहा। तो आओ आप देखते हैं वन पे लगा हुआ है क्या, सी एच थ्री, तो वन पर मिथाइल, वन पर एजोनिया, बाईसाइक्लो यही डिवाइड भी कर रहा है। अब देखो जरा ब्रिज एक ये है टू और ये रहा फोर, ये ब्रिज बन गया। इस ब्रिज के बीच में इस तरफ कितने कार्बन है, एक दो, इस तरफ कितने कार्बन है, एक दो, इधर कितने कार्बन है, एक दो, तो इसलिए two dot two dot two. Clear हुई बातें। और ऑक्टेन चार पांच छह सात आठ, टोटल कितने हो गए, आठ हो गए, तो ऑक्टेन आ गया, थ्री से जुड़ा हुआ तो आइल आ गया। तो ये स्ट्रक्चर क्लियर हुआ, वो स्ट्रक्चर भी क्लियर होगा, मजा आ रहा होगा, ठीक है। आओ आगे आते हैं, यूज की बात करें, it is use to treat stomach oblique intestinal disorder, पेट की और आंतों की खराबियां जैसे कि अल्सर, पेट के अल्सर है ना, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, यानी कि पेट में क्या होता है, बाउल मतलब बार बार लूज मोशन वगैरह आते हैं, ऐंठन सी होती है, है ना, जैसे, अ, लूज मोशन टाइप के सिम्टम्स रहते हैं। बाउल, बाउल से मतलब रहेगा तुम्हारा आंत, बाउल मतलब पोटी, जब आंतों का पूरा संबंध रहेगा बाउल से, ठीक है ना। बॉवल का इन्फेक्शन, इनके आंतों का infection, stomach and intestinal cramping, इनकी ऐंठन, ठीक है, इसमें काम करता है। Stability storage, room temperature, keep away from light, ठीक है। टैबलेट कैप्सूल के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें, लिप्ट्रैक्स, लिब्रेक्स, कोलिनॉर्म डी और क्लिपडॉक्स, ठीक है, ये कॉमन से हैं, इनको याद रख सकते हो। आगे आते हैं, and the last one is diclomine hydrochloride. Diclomine ये बड़ा कॉमन है, ठीक है ना, बहुत ही कॉमन है ये, पेट दर्द में बहुत ज्यादा इस्तेमाल में आता है। आओ देखते हैं। Diclomine hydrochloride is the hydrochloride salt, ठीक है, हाइड्रोक्लोराइड साल्ट है किसका, डाइक्लोमाइन का, ओके, और synthetic analogue of acetylcholine with anti muscarinic activity. Synthetic analogue है एसिटाइल कोलिन का, but with anti muscarinic activity. इसकी एक्टिविटी कैसी है, एंटी मस्करेनिक है, ठीक है। इसी का दूसरा नाम क्या है, डाइक्लोवरीन। डाइक्लोवरीन को ही हम लोग डाइक्लोमाइन भी कहते हैं, ठीक है। अब कॉमन नाम डाइक्लोमाइन आ गया, पहले डाइक्लोवरीन के नाम से काफी फेमस था। Sold under the brand name Bentyl, Bentyl के नाम से काफी मार्केट में अवेलेबल है ये। It is use to treat spasm, ऐठन ऑफ द इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन की जो ऐठन होती है <coughs> उसमें काम करता है। टेकन बाय माउथ और बाय इंजेक्शन, मुंह से या इंजेक्शन थ्रू लिया जाता है, या sorry injection into muscles, muscle में डालेंगे, आईवी नहीं डालेंगे। डाइक्लोमाइन हाइड्रोक्लोराइड और एंटागोनाइजेस, एंटागोनाइजेस एंटी है किसका, मस्करेनिक रिसेप्टर का, on smooth muscle in the gastrointestinal tract, इसे हम जीआईटी भी कहते हैं, यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल, पेट और आंतों के संबंधित में। किसके संबंध में है, पेट और जीआई ट्रैक्ट लिख लो, गैस्ट्रो पेट और इंटेस्टाइन इंटेस्टाइन हो गया, तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट मतलब रास्ता, कौन सा रास्ता है, पेट और आंतों का जो रास्ता है उसकी बात कर रहा है ये, ठीक है। ट्रैक्ट, अरे मैंने फिर ट्रैक्ट रख दिया, देखो ट्रैक्ट मतलब रास्ता, लिखते चलना। देयर बाय, देयर बाय मतलब जिसके द्वारा प्रिवेंट करता है the action of acetylcholine, acetylcholine के एक्शन को रोक देगा, एंड रिड्यूस कम कर देता है, रिड्यूस मतलब कम करना, जीआई स्मूथ मसल स्मॉल, यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, जीआई मतलब gastro intestinal smooth muscle, smooth muscles के स्पास्म, उसकी ऐंठन को कम कर देता है ये। तो तरीका बता रखा है किस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। तो आओ आगे चलते हैं हम लोग। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर, इस पे स्टार लगा हुआ है तो ये अपने कोर्स में है, ठीक है। तो आओ देख लें इसको। तो देखो ये तो बहुत सिंपल है, ये रहा सी। अब देखो जरा यहाँ पे एक समस्या, इसी सी से जुड़ा हुआ ये इकलौता है यहाँ पर। अब ये क्या है, अब इकलौता है, ठीक है ना। तो एक के लिए क्या होता है, मैथ और ओएट, क्योंकि ये क्या है, ईस्टर है। What is this, ester, C O O, सभी ईस्टर ही थे, तो मिथनोएट और हाइड्रोक्लोराइड, यहां पर एच सी एल होगा साथ में, जो मैंने नहीं दिखाया तो हाइड्रोक्लोराइड हो गया। अब देखते हैं क्या है, वन पर क्या लगा हुआ है, अच्छा वन की बात बाद में करेंगे, पहले ये है वन और टू। तो टू पर क्या है, dimethyl, one two one two, ethyl और इथाइल, ठीक है ना, एक दो एक दो, दो इथाइल हो गए, यानी कि सी टू एच फाइव इधर लगा हुआ है और सी टू एच फाइव इधर लगा हुआ है, ठीक है ना। तो two di ethyl, this is amine, amino, and ये एक और इथाइल ब्रिज लगा हुआ है, एक तरह से कह सकते हैं ब्रिज, ब्रिजिंग वाला पार्ट है, तो इथाइल, ठीक है ना। वन पर क्या लगा हुआ है, साइक्लोहेक्साइल, ये देखो इस वन पर ये वाला जो ग्रुप है ये हो गया साइक्लोहेक्साइल और साइक्लोहेक्सेन, ठीक है ना, साइक्लोहेक्सेन वन, ठीक है ना, यानी कि ये वन पे जुड़ा हुआ है, तो ये क्या हो गया, ये जो पार्ट है मेरे पास, दिस इज, एक मिनट, वन साइक्लोहेक्साइल, ओके, और साइक्लोहेक्सेन वन, ओके, इस पे यहाँ आते हैं हम लोग, ये हो गया ऐसे करके, ये देखो ये सी है, इससे डायरेक्ट लगा हुआ है और ये इस पे लगा हुआ है। एक तरह अगर गौर से देखें तो ये सी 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 सी, इसके वन पर कौन लगा हुआ है, साइक्लोहेक्साइल, तो इसके वन पर साइक्लोहेक्साइल और ये खुद क्या है, साइक्लोहेक्सेन, तो ये हो गया साइक्लोहेक्सेन, इसके वन पर ये क्या लगा हुआ है, साइक्लोहेक्साइल। क्लियर हो गया, ओके। आगे आते हैं, यूज की बात करें, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, यानी कि इरिटेबल बाउल, बाउल मतलब मैंने बताया ना इंटेस्टाइन से रिलेटेड कोई भी चीज जो इंटेस्टाइन से रिलेटेड होगी उसको हम बाउल कहेंगे। हम लोग कई बार कहते हैं जो लूज मोशन कह लें तो उसको हम लोग कई बार कहते हैं बाउल, बाउल डिस्टर्ब है, ठीक है। अफेक्ट, इसका सिंड्रोम का मतलब क्या है, अफेक्ट द लार्ज इंटेस्टाइन। इस सिंड्रोम का, इस बीमारी का मतलब क्या है, ये लार्ज इंटेस्टाइन को अफेक्ट करेगी, ठीक है। अगर लार्ज इंटेस्टाइन अफेक्ट हो जिसके सिम्टम्स में क्या क्या हो, क्रैम्पिंग, ऐंठन हो रही हो, पेन हो रहा हो एब्डोमिनल, ब्लॉटिंग, पेट फूल रहा हो, गैस बन रही हो, डायरिया हो रहा हो, कॉन्स्टिपेशन या दोनों चीजें हो रही हैं, डायरिया कॉन्स्टिपेशन दोनों है, ये सारे लक्षण अगर काफी टाइम से बने हुए हैं तो वो कहलाता है इरिटेबल बाउल सिंड्रोम कहलाता है वो, ठीक है, okay. Stomach and intestinal cramping, cramping ऐंठन में तो है ये कॉमन हो गया ना, डाइक्लोमाइन पेट दर्द और आंख दो चीजों में काम आ रहे हैं, तो यहाँ पर एक कॉमन डाल सकते हो कि ये जो हम पढ़ रहे हैं इसमें काम आ रहे हैं। नेक्स्ट, स्टेबिलिटी में कुछ है ही नहीं, storage at room temperature, keep away from light, do not refrigerate और store at high temperature, keep container tightly close. Formulation की बात करें तो टैबलेट, इंजेक्शन, सिरप, कैप्सूल सब में अवेलेबल है ये, ठीक है, क्योंकि काफी कॉमन दवाई है ये, मार्केट में बहुत आराम से मिल जाती है, ठीक है। ब्रांड नेम की बात करें तो बेंटिल, मेफ्टल स्पास काफी लोगों ने सुन रखा होगा और मेफ्टल स्पास गर्ल्स ने काफी हद तक सुना होगा, ठीक है ना। जो पीरियोडिक क्रैम्पिंग होती है उनमें ज्यादातर ये मेफ्टल स्पास टैबलेट काफी लोगों ने सुन रखा होगा, उसमें डाइक्लोमाइन होता है हमारे पास, स्मास्मोरेस्ट और डाइक्लोस्पास।
ठीक है। तो ये सारी क्या थे, इसके कॉमन ब्रांड नेम्स थे। और इस तरीके से हमारे पास चैप्टर नंबर 6 लेक्चर नंबर 4 खत्म हो जाता है। उम्मीद कर रहा हूं मजा आया होगा इसे पढ़ने में, और आप लोग पढ़ रहे हो, आप लोगों के कमेंट्स आते रहते हैं, यानी कि आप लोग पढ़ रहे हो और काफी अच्छा लगता है। और मैं बहुत खुश हूं इस चीज से कि मेरी वजह से बहुत से बच्चों का भला हो पा रहा है। लिटरली मैं बहुत खुश हूं। मैं लेक्चर डाले थे कि कुछ लोगों का भला होगा, लेकिन यहाँ तो बहुत सारे बच्चों का भला हो गया, मुझे उम्मीद नहीं थी। एंड मेरे को और अच्छा लगेगा आप लोग जब अच्छे से पढ़ें, अच्छे नंबर लेके आएं, ठीक है ना, और रिवाइज करते रहें। देखो मैं फिर बता रहा हूँ, अच्छे नंबर लाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, रिवीजन। मैं इसलिए हर बार कहता हूँ रिवाइज करते रहें, ठीक है ना। रिवाइज करते रहेंगे वो चीज़ दिमाग में सेट हो जाएगी। क्लियर है? ठीक है। और करना क्या है, करना कुछ नहीं है, पढ़ाई करनी है, ठीक है। और बिल्कुल भी एक चीज ध्यान रखो, ये कोई नहीं सोचेगा कि कोरोना है, पेपर ऑनलाइन होगा, ये होगा वो होगा। हमें पास होने के लिए नहीं पढ़ना है। फार्मासिस्ट हो तुम लोग, तुमको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है तुम लोगों की, है ना। एक फार्मासिस्ट हो तुम लोग, डॉक्टर के बाद फार्मासिस्ट आते हैं, तुमको नॉलेज भी होनी चाहिए। तो हमें नॉलेज के लिए पढ़ना है, ठीक है ना। बहुत से बच्चे हैं कोरोना के लिए मतलब कह रहे हैं सर ऑनलाइन वगैरह क्या है क्या करके, तो ठीक है, उसको कोरोना का मत सोचो बिल्कुल भी। तुमको पढ़ना है, अपने लिए पढ़ना है, अपने नॉलेज के लिए पढ़ना है। ये सारी कॉमन दवाइयाँ हैं। और एक चीज़ बता दूं बच्चों में, जो स्टार वाली दवाइयाँ हैं जिनके ऊपर स्टार लगा हुआ है, उनको जरा अच्छे से पढ़ना, और वो बहुत कॉमन दवाइयाँ हैं। तुम लोग नेक्स्ट टाइम से, जैसे मैंने पहले भी कहा था, कोई भी जो दवाई की स्ट्रिप आती है आपसे, उसके पीछे उनके साल्ट पढ़ने की कोशिश किया करो, सारे जाने पहचाने सॉल्ट मिल जाएंगे तुमको, ठीक है ना। तो क्या करना है, पढ़ाई करनी है। और पढ़ाई करनी कैसे है, रिवाइज करना है बार बार, है ना। एक बार पढ़ लिया, नोट्स बन गए, फिर रिवाइज करो, फिर रिवाइज करो, फिर रिवाइज करो, वो दिमाग में सेट हो जाएगा। क्लियर है? पढ़ोगे? गुड, ऑल द बेस्ट।